वेल्कम बैक टू सोनम सब तो आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही सिंपल वेसी गाजर की हलवा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ अगर आप लोग के पास अलाइची पाउडर हो तो आप लोग प्लीज पाउडर भी यूज कर सकते हैं बट मेरे पास नहीं थी तो मैंने अल्टरनेट में अलाइची की दाने आड़ कर रही हूँ तो यह बहुत ही अच्छे से सारी चीज़े एक साथ मिक्स्ट हो गई है तो अच्छे से कम 15-16 मिनिट तक अच्छे से कोक होने देना है आपको हलकी हलकी बीच बीच में चलाते रहनी है और इसको अच्छे से यह मिल्क यह गाजर के साथ जब तक सोक नहीं है नहीं होती है तब तक हम लोग इसमें कुछ आट नहीं करेंगे तो यह होप यह गाजर के हलवा मेरी जो फ्रेंड आने वाली उसको पसंद आए तो मैंने इसको कवर कर लिया है और मैं इसको अच्छे से पका ली हूँ और यह जितने मिल्क है यह बहुत ही अच्छे से सोक कर ली है अभी इस पोजीशन में मैं यहां पर फिर से घी आट करूंगी क्योंकि दोस्तों गाजर के हलवा और मतलब घी यह दोनों का कॉंबिनेशन तो एकदम परफेक्ट होती है और अगर आप डाइट कॉंशियस हो तब आप मैं यह नहीं बूलूँगी का आप नहीं खाओ अभी मैं क्या करूंगी घी आट करने के बाद यह हूममेड मलाई है जो मैं घर पर बना ली थी तो मैं यह आट कर रही हूं क्योंकि दोस्तों मेरी यहां पर कोई भी स्वेट के शॉप अवेलेबल ले थी और मैंने मावा बहुत धूने की कोशिश के लेकिन मुझे मावा न अगर हम लोग उसको हलकी से ग्रेट कर ले उसके हलकी सी पावडर बना ले और फिर आट करें तो वह पूरी जो फ्लेवर होती है काजू आलमंड की वह बहुत ही अच्छे से आती है तो इसलिए मैंने ऐसे आट किया है अभी मैं इसमें शुगर आट कर रही हूँ और एक बात का आप लोगो को ध्यान रखना है दोस्तो जब आप गाजर की हलवा में शुगर आट करोगे उसके बाद आपको इसको ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है अगर आप इसको कंटि राते चला चला के इड्स आलवेड दॉन बही जाए गा आट मां में शून दौल इसको बाद आट बirkoo मैं यह मिर्स L. तरल बाजाड आट हि कर दो सकतर है ऑशिक्क वयूर्ण निस संवेगान सबस्क्राइट प्रड बाधी यह एक अगर चाहते रच्राइट अन्यागित्स केशने च्छाइट विए इस वाराधीस नहीं कि आतार प्रड ताट किया है